प्यारे बच्चों, कक्षा चार का बारहवां lesson be kind to animals जानवरों के प्रति प्रति दयालु या परोपकारी रहें। ठीक है discuss what animal do you have in your house आपके घर में आपके पास कौन कौन से जानवर हैं? तो जो जानवर हैं आप लिख देंगे, जैसे I have two cows two goats and a parrot in my house मेरे घर में दो गाय, दो बकरी तथा एक तोता है। अगर बफलोज हैं, भैंसें हैं तो भैंस लिख सकते हैं, टू बफलोज, वन बफलोज, ठीक है ना। How do you treat them आप उनके साथ कैसा व्यवहार करते हैं? तो आप लिख देंगे आई ट्रीट देम काइंडली मैं उनके साथ दयालुपूर्वक व्यवहार करता हूँ या करती हूँ। Which birds do you see in your house and around you daily अपने घर में आप अपने पास में आप कौन कौन से पक्षी प्रतिदिन देखते हो? तो आप लिख देंगे इसके अंदर I see pigeon, crows, parrots, sparrows act daily in daily in and around my house. मैं कबूतर, कौवे, तोते, गौरैया आदि पक्षियों को अपने घर के आसपास प्रतिदिन देखता हूँ। How should we treat them हमें उनके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए? हमें we should treat them kindly हमें उनके साथ दयालुपूर्वक व्यवहार करना चाहिए। तो अब देख लीजिए, लेट्स रीड, आओ पढ़ते हैं। Sushil running up to his mother अपनी माँ की तरफ दौड़ता हुआ। लुक मदर, माँ देखो। Look what's what we have found हमने, हमें क्या मिला है, हमने क्या ढूंढा है। Isn't a pretty little bird क्या यह एक छोटे, बहुत सुंदर छोटा पक्षी है। मदर पुअर लिटिल थिंग बेचारी छोटी सी चीज़। Where did you get it आपने इसे कहाँ से प्राप्त किया? Sushil there's a bird nest in that big bush over here उस बड़ी झाड़ी में एक पक्षी का घोंसला है वहाँ ऊपर। Jaya took the bird out of the nest and gave it to me Jaya ने घोंसले से इस पक्षी को बाहर निकाला तथा इसे मुझे दे दिया। Mother Jaya you must do that मदर कहती है, Jaya you must do that. Jaya, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। It is it's cruel to take a young bird out of its nest. एक कम उम्र के पक्षी को उसके घोंसले से बाहर निकालना निर्दयता है। Jaya, I didn't hurt it mother. Jaya कहती है, मैंने इसे चोट नहीं पहुंचाई माँ। I took it so gently. मैंने इसे बहुत सावधानी पूर्वक लिया। Mother, don't hold it tight like that Sushil. इसे इसे इस तरह से कसकर मत पकड़ो Sushil. The poor little thing will die if you press it. बेचारी छोटी सी चीज़ मर जाएगी अगर आप इसे दबाओगे। What will you do with it? तुम इसका क्या करोगे? Sushil, we will put it in a cage for will play with it. हम इसे एक पिंजरे में रखेंगे क्योंकि हम इसके साथ खेलेंगे। मदर, माँ, no you must put it back in its nest. माँ, नहीं, आपको इसे वापस इसके घोंसले में रखना चाहिए। It would be it would be cruel to play with a little bird. एक छोटे पक्षी के साथ खेलना निर्दयता होगी। Sushil, why would be why would it be cruel? यह क्या निर्दयता होगी? We will give it milk to drink and bread to eat. हम इसे पीने के लिए दूध तथा खाने के लिए ब्रेड देंगे। Mother, how would you feel if a big giant takes you away from me? माँ कहती है, आप कैसा महसूस करें करोगे अगर आपको मुझसे एक मुझसे दूर एक बड़ा राक्षस ले जाए, एक बड़ा राक्षस मुझसे दूर ले जाए, तब आप कैसा महसूस करोगे? Sushil, I would almost cry for fear. मैं करीब करीब भय से चिल्लाऊँगा। Mother, well that's what the little bird felt when you took it away from its mother bird. अब माँ कहती है, ठीक है, जो इस छोटे पक्षी ने महसूस किया जब आप इसे इसकी माँ के घोंसले से लाए। Sushil, but some of the boys at school had great fun yesterday. Sushil कहता है, लेकिन कल स्कूल में कुछ लड़कों ने बहुत बहुत आनंद किया। They caught a puppy and and tied a stone to its tail.
उन्होंने एक पिल्ले को पकड़ा तथा उसकी पूंछ से एक पत्थर बांधा। Then one of the boy boys beat it. फिर उनमें से एक लड़के ने उसे पीटा। It it run down the street yelping. वह चिल्लाता हुआ नीचे गली में चला गया। Mother, what cruel boys. Now listen carefully children. कितने निर्दयी बच्चे। बच्चों अब ध्यानपूर्वक सुने। You must be kind to all birds and animals. आपको सभी पक्षियों तथा जानवरों के प्रति दयालु होना चाहिए। You must never be cruel to them. आपको उनके प्रति कभी भी क्रूर नहीं होना चाहिए। They have feelings as you do. आप उनकी आपके जैसी भावनाएँ होती हैं। But you they have have feelings. You are you are strong but they are weak. आप ताकतवर हैं, आप ताकतवर हैं पर वे कमज़ोर हैं। But you tease little birds, dogs and cats because they are weak and helpless. लेकिन तुम छोटे पक्षियों, कुत्तों तथा बिल्लियों को परेशान करते हो क्योंकि वे कमज़ोर तथा असहाय हैं। It is not a cruel thing to hurt the feeling feelings of the weak. क्या किसी कमज़ोर की भावनाओं को चोट पहुंचाना निर्दयता नहीं है? सुशील, yes it is. हाँ यह है। Now we know we must be kind to animals and birds. Sushil कहता है अब हमने जाना कि हमें जानवरों तथा पक्षियों के प्रति दयालु होना चाहिए। एंड अब मदर कहती है then then you do both promise that you will always be kind to birds and animals and not to tease them.
तो फिर क्या आप दोनों वाद दोनों वादा करते हो कि आप हमेशा पक्षियों तथा जानवरों के प्रति दयालु रहोगे और उन्हें परेशान नहीं करोगे? दोनों बोथ यस we do हाँ हम ऐसा करेंगे। Mother we will also ask our friends to be kind to birds and animals. माँ, हम हमारे मित्रों को भी पक्षियों तथा जानवरों के प्रति प्रति दयालु होने के लिए कहेंगे। तो अपने सभी को जानवरों के प्रति दयालु होना चाहिए। ये देखिए आप चित्र के अंदर एक गाय है और इसको मतलब ये कितने देखो प्यार से ले जा रहे हैं, ठीक है ना। तो अपने को भी जानवरों के प्रति दयालु होना चाहिए। ग्लोसरीज के मीनिंग देख लीजिए, प्रिटी सुंदर, ठीक है ना, ये देख लीजिए प्रिटी सुंदर मनोहर। जेंटली, जेंटली का धीरे से सावधानी पूर्वक। निट, निट का बुनाई करना। प्लेजर आनंद। प्रोमिस वचन देना। टीज चिढ़ाना छेड़ना या तंग करना। येल्पिंग क्राइंग चिल्लाते हुए। कैंट ये होता है राक्षस। बीट पीटना या मारना। फील एक्सपीरियंस सोचना। अब देख देख लीजिए activity first, take T or F for true or false statements. सही के लिए टी का निशान लगाइए और गलत के लिए एफ का निशान लगाना है। The bird was in the bush, पक्षी एक झाड़ी में था, तो ये आपका सही हो जाएगा, ये सही स्टेटमेंट है। इसके आगे आप टी लिख देंगे, टी। अब दूसरा देख लीजिए, mother did not like Jaya's catching of birds. माता ने, माँ ने जया के पक्षी को पकड़ना पसंद नहीं किया, तो ये भी टी है, ट्रू है। The bird was hurt, पक्षी को दुख हुआ, तो ये गलत है, पक्षी को दुख नहीं दिया था उन्होंने। The children wanted to put the bird in cage, जो बच्चे थे वो पक्षी को पिंजरे में कैद करना चाहते थे, तो ये भी सही है, टी। अब देख लीजिए पांचवा, mother wanted to wanted her children to feel the bird. माता चाहती थी कि बच्चे पक्षी की भावनाओं को समझें, ठीक है, महसूस करें, तो ये भी टी है, टी हो जाएगा इसका भी। अब छठा देख लीजिए, we should be kind to birds and animals, हमें पक्षियों तथा जानवरों के प्रति दयालु होना चाहिए, तो ये भी टी है, ठीक है। अब देख लीजिए सातवां, the mother allowed the children to play with the bird, माता ने बच्चों को पक्षी के साथ खेलने की अनुमति दी, तो ये भी गलत है।
ठीक है, ये एफ है, एफ, एफ लिख देंगे आप इसके आगे। अब देख लीजिए, दो, तीसरा और सातवां एफ है और बाकी सारे ट्रू हैं, ठीक है ना। ये, ये तीसरा और ये सातवां, ये ट्रू, फॉल्स हैं और बाकी सारे ट्रू हैं। अब देख लीजिए, कंप्लीट द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, नीचे दिए गए वाक्यों को पूरा कीजिए। Sushil said that it was not, it was not cruel because, ठीक है, ये आप अपनी बुक में से पूरे करेंगे स्टेटमेंट, क्योंकि आपने पाठ पढ़ा है ना, आप अपनी बुक में से इसको पूरा करेंगे, ये स्वयं करेंगे आप, ठीक है। आपकी बुक में ये सेंटेंस आए हुए हैं सारे के सारे, आप इनको खुद करेंगे। आंसर द, अ, क्वेश्चंस ब्रीफली, ठीक है, अ, प्रश्नों के उत्तर, अ, संक्षिप्त उत्तर दीजिए, प्रश्नों के संक्षिप्त में उत्तर दीजिए। Who caught the bird, पक्षी को किसने पकड़ा, ठीक है, Jaya caught the bird. Who की जगह क्या आ जाएगा, जया आ जाएगा, Jaya caught the bird. What did the children want to do with the bird, ठीक है, बच्चे पक्षी के साथ क्या करना चाहते थे, तो the children wanted to play with the birds, बच्चे पक्षी के साथ खेलना चाहते थे। Who had the bird, पक्षी क्या था, पक्षी किसके पास था, हु हैड the bird, पक्षी किसके पास था, सुशील हैड the bird. तो इसका उत्तर हो जाएगा सुशील, हु की जगह सुशील आ जाएगा, Sushil had the bird, Sushil के पक्षी सुशील के पास था। अब चौथा देख लीजिए, what advice there, what advice did their mother give to them, उनकी माँ ने उन्हें क्या सलाह दी, ठीक है, the mother advise them to put the bird back in its nest, उनकी माँ ने उन्हें पक्षी को वापस उनके घोंसले में रखने की सलाह दी। अब देख लीजिए, why should we be kind to little birds and animals, हमें छोटे पक्षियों तथा जानवरों के प्रति दयालु क्यों होना चाहिए, तो इसका उत्तर देख लीजिए, we should be kind to little birds and animals because they have feelings as we do, हमें छोटे पक्षियों तथा जानवरों के प्रति दयालु होना चाहिए क्योंकि वे हमारी जैसी भावनाएँ रखते हैं। अब अगला देख लीजिए question, what did the children promise to their mother, बच्चों ने अपनी माँ से क्या वादा किया। The children promised to their mother and they would always be kind to birds and animals and not tease them. बच्चों ने माँ से वादा किया कि वे हमेशा पक्षियों तथा जानवरों के प्रति दयालु रहेंगे और उन्हें परेशान नहीं करेंगे। अब देख लीजिए, टिक द करेक्ट आंसर, ठीक है, mother is, uh, kind, kind to her children only, kind to animal and birds, unkind to puppies, unkind to dogs and cats, ठीक है, तो इसका उत्तर सही हो जाएगा, ठीक है, kind to animals and birds, B सही हो जाएगा इसका, बी।
ठीक है ना। अब एक्टिविटी सेकंड देख लीजिए, fill in the blanks, fill in the blanks with the words given in the bracket. ठीक है, ब्रैकेट में दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अब देख लीजिए इसमें she looks very Khalistan in her frock. ठीक है, तो वह अपनी फ्रॉक में दिखाई देती है, तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा प्रिटी, एक नंबर में ये आ जाएगा प्रिटी। ठीक है, वो अपने फ्रॉक में बहुत सुंदर दिखाई देती है। He kind the king was very, राजा बहुत ही, ठीक है, क्रूअल, क्रूअल हो जाएगा इसका, ये दो नंबर में आ जाएगा। ठीक है, ये वाला। सी टच द वर्ड, तीसरा देख लीजिए, she touch the bird gently. ठीक है, तो इसका उसने सावधानी पूर्वक पक्षी को पकड़ा, इसके अंदर ये तीसरे का ये आ जाएगा। अब चौथा देख लीजिए, it is a Khalistan to meet me, it is pleasure, यह मुझे मिलने पर मतलब खुशी का विषय है, ये चौथे के अंदर आ जाएगा। अब पांचवें के अंदर एक बचा है hurt, we should not hurt animals. ठीक है ना, H U R T hurt. ठीक है ना, we should not hurt animals, हमें पक्षियों को दुख नहीं पहुंचाना चाहिए। Write one word for the following groups, group of words, नीचे दिए गए अनेक शब्दों की जगह एक शब्द लिखिए जो कि पहले अक्षर से स्टार्ट होगा। पहला अक्षर आपको दिया गया है a palace for bird to live in. ठीक है, पक्षियों के रहने का स्थान क्या कहते हैं, nest, N E S T nest. ठीक है, N E S T nest, N दिया हुआ है, ई एस टी आपको लगा देना है, तो घोंसला। An iron or wooden frame to keep an animal or bird in, किसी लोहे का या लकड़ी का किसी पक्षी को कैद करने के लिए बनाया गया उपकरण, उसको क्या कहते हैं, केग। ठीक है, सी ए जी ई केग, पिंजरा। तो अब देख लीजिए the young one of a dog, मतलब जवान जो कुत्ता होता है पप्पी कहते हैं उसको, P U double P Y puppy. Take hold of something, किसी चीज़ को पकड़ना, ठीक है, catch, C A T C H catch. ठीक है, तो इसको आपने कर लेना है। Match the words in column in A R with its opposite in column B. ठीक है, कॉलम ए को कॉलम बी के विलोम शब्द, इनके विलोम शब्द से मिलान कीजिए। तो देख लीजिए आप, पहला काइंड, ठीक है, काइंड का हो जाएगा क्रूअल, काइंड का क्रूअल हो जाएगा। और लूज देख लीजिए, लिव, लिव देख लीजिए, लिव का हो जाएगा डाई, ये रहा। और लॉस्ट, लॉस्ट का हो जाएगा फाउंड, ये रहा फाउंड। और लूज, लूज का हो जाएगा टाइट, यहाँ पर टाइट है। स्मॉल का, स्मॉल का हो जाएगा बिग, यहाँ पर बिग है। और वीक का हो जाएगा स्ट्रॉन्ग, ठीक है ना, स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो ये आप देख लीजिए, ठीक है, इसको आपने मिलान कर देना है। Write the full, write the full form we have हो जाएगा इसका पहले का वी, वी पूरा का पूरा आ जाएगा और H A V E we have. अब ये वील, ठीक है, इसका हो जाएगा will, we will, ठीक है, वी और W I double L we will. और डोंट का हो जाएगा do not, D O N O T E. और डिडंट का हो जाएगा D I D did not, N O T not, did not. और इजंट, इजंट का हो जाएगा is not, is not, ठीक है। तो ये आपको कर लेना है, देख लीजिए। Second, study the following sentences and underline how the underline word has been used, ठीक है। आप नीचे के गए सेंटेंस को अध्ययन कीजिए और जो अंडरलाइन वर्ड है उसको पता लगाइए कि इसका प्रयोग कैसे हुआ है, ठीक है। You must wear woollen clothes to keep warm, ठीक है। Make the sentences using must, for example respect our elders, we must respect our elders, ठीक है। अब, अब देख लीजिए आप इसके सेंटेंस में सीधे इसके उत्तर बोलता जाऊंगा। देखिए पहले का be nice to other, we must be nice to others. दूसरे का देख लीजिए help the poor, we must help the poor, ठीक है। Care for sick, we must care for the sick. Look after our parents, we must look after our old parents. Work hard to pass the examination, we must work hard to pass the examination. Take experience to keep it, to keep fit and healthy, we must take experience to keep fit and healthy, ठीक है। तो वी मस्ट, वी मस्ट सबके आगे लगता जाएगा, वी इसके आगे लग जाएगा, we must, M U S T must, ठीक है ना। तो इसके आगे वी मस्ट, वी मस्ट लगता जाएगा। Fill in the blanks with must और मस्ट not, ठीक है। नीचे गए, हम्म, दिए गए खाली स्थानों की पूर्ति मस्ट या मस्ट not से कीजिए। वी खाली स्थान get up early in the morning, अपने को सुबह जल्दी उठना चाहिए तो मस्ट आ जाएगा, M U S T must, M U S T must. You waste times, you must not waste the time, आपको समय बर्बाद नहीं करना चाहिए, ये आ जाएगा इसमें must not. We, we must, तीसरे के अंदर ये आ जाएगा, ठीक है। We must obey our parents. We people keep the streets clean, people को गली, गली साफ रखनी चाहिए या नहीं, तो इसका ये आ जाएगा चौथे का मस्ट। अब देख लीजिए, we Khalistan throw plastic bag on the road, हमें रोड पर फेंकने चाहिए प्लास्टिक बैग्स या नहीं, ठीक है, तो must not, we must not, must not आ जाएगा इसका, M U S T must, N O T must not. We Khalistan follow the rule of the road, ठीक है, we must, इसका केवल मस्ट आ जाएगा, M U S T must, M U S T must, ठीक है। तो ये आपको कर लेना है। Study the following sentences, we will put it in a cake, ठीक है, मेक सेंटेंसेस विद will, ठीक है ना। बाय टॉयज टुमारो, ठीक है। देखिए मैं इसके सीधे उत्तर बोल रहा हूँ, ठीक है। जैसे पहला देख लीजिए, play cricket next month, we will play cricket next month. दूसरा देख लीजिए, go on a picnic oblique next Sunday, we will go on a picnic next Sunday. Third देख लीजिए, help you with money oblique if you need, we will help you with money if you need, ठीक है। ईट टॉफीज एंड बिस्किट्स, चौथा देख लीजिए, we will eat toffees and biscuits. पांचवा देख लीजिए, I will buy new books next year, I will, I will buy new books next year, ठीक है। अब देख लीजिए आगे activity fourth, first the student will listen the words pronounced by the teacher and then they will pronounce them together. नीचे दिए गए शब्दों को अपने अध्यापक की सहायता से बोलिए, अध्यापक, ठीक है। तो ये आपने इनको बोलकर देखने हैं। लिव, ठीक है, लिव इसका हो जाएगा लिव, और ये लीव, ये फिल और ये feel, sit seat, it eat, hit heat, lid lead, ship sheep, did deed, ठीक है। तो एक में छोटे की मात्रा और एक में बड़ी की मात्रा आएगी। तो ये आपको इसका उच्चारण करना है, ये आपका मौखिक टेस्ट हो सकता है। अब देख लीजिए, from the list given below add the words to similar sound to the group and then speak, ठीक है। अब देख लीजिए ग्रुप, आपको इसको बोल, बोलना है, ठीक है ना। वर्ड शर्ट, नाइट लाइट, ठीक है ना, word shirt night light nest rest die why play day look book, ठीक है। तो इसी तरह से आपने मतलब इनमें से वर्ड आपने छांटने हैं, नीचे वर्ड और दिए गए हैं, ठीक है ना, ठीक है। कौन कौन से वर्ड एक साथ नीचे दिए गए सूची में समान समान ध्वनि वाले शब्दों के समूह को छांटिए, ठीक है। आपके साउंड्स है ना, ये साउंड्स हैं आपके, ठीक है। इसके अंदर समान ध्वनि वाले आप शब्द देख लीजिए, मैं पहले बोल रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले कर्ड, हर्ट, अब ऐसा ही शब्द और ढूंढिए जिसके अंदर लास्ट में अ की ध्वनि आ रही हो। हम्म, और कोई इसके अंदर शब्द नहीं है, और कोई शब्द नहीं है इसके अंदर, ठीक है। अब देख लीजिए टा, ये टाइट फाइट साइट, ये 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 तीनों शब्द है ना, ये एक जैसी ध्वनि वाले हैं। ये देख लीजिए गेस्ट, टेस्ट और बेस्ट, ये भी तीनों एक जैसे हैं। अब इसके अंदर आपको खुद को बाय टाई लाए, ये बाय टाई लाए, ये भी एक जैसे शब्द हैं। से मे अवे रे, ठीक है, ये ये चारों एक जैसे शब्द हैं, ये देख लीजिए। और देख, ये देख लीजिए टुक लुक और फुल, टुक लुक और फुल, ये देख लीजिए, ये तीनों एक जैसे हैं, ये ऊपर वाले तीनों। और ये एक कैसे बच गया ये वाला हर्ट कर्ड, या तो ये लर्नट होना चाहिए था, फिर तो इस ये समान ध्वनि वाला हो जाता अगर लर्नट होता तो। L E A R N T learnt कर लो इसको, L E A R N T learnt, तो ये सही हो जाएगा आपका। तीन ये आपको कर लेने हैं। I have a pet dog in my house, the dog is very faithful to me, it is, मेरे पास घर पे एक कुत्ता है और उसके पास ये आपको read the now read the above paragraph and write a similar paragraph by changing the first person pronoun into third person pronouns wherever required, ठीक है। अब देखो कपिल, अब माई की जगह कपिल हो गया और आई की जगह क्या हो जाएगा, ही, ठीक है, कपिल। अब ये देख लीजिए, आपको एक सेंटेंस बना देता हूँ, Kapil have a pet dog, ठीक है ना, Kapil have a pet dog, the dog was very faithful to, to him हो जाएगा, यहाँ मी की जगह हिम हो जाएगा, हिम, ठीक है। इट, अब आगे देख लीजिए, it looks after, after him, ये माई की जगह यहाँ पर हिम हो जाएगा, ठीक है, him house and his house, his house हो जाएगा, सॉरी his house and अब आई की जगह ही हो जाएगा, ही, He gave it milk to drink and bread to eat. अब आई की जगह फिर he don't beat it, he gave it a palace, he हो जाएगा आई की जगह, यहाँ पर ही हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब ये देख लीजिए इस तरह से ये पूरा हो जाएगा। Now now replace the first person by a name name and rewrite the paragraph begin to like this. अब अनीता, अनीता क्या है? अनीता एक महिला है। अनीता की जगह आपको यहाँ आई आया हुआ है, कपिल की जगह ही आया था और इसकी जगह सी आ जाएगा, एस एच ई सी, ठीक है। बाकी वैसे का वैसे ही आ जाएगा। ये दोनों पैराग्राफ आपको स्वयं पूरे करने हैं। अब सी देख लीजिए, write three sentences catch using must और must not which show your kindness to birds and animals, ठीक है। मस्ट और मस्ट नॉट का प्रयोग करते हुए आपको उत्तर लिखने हैं। जैसे उदाहरण दिया है, we must give them food to eat, हमें उनको खाने के लिए भोजन देना चाहिए। तो इसी तरह से आपको दूसरे वाक्य प्रयोग करने हैं, देख लीजिए, ठीक है ना। अब इसका देख लीजिए फर्स्ट का या मस्ट का प्रयोग करना है तो मैं सीधा उत्तर बोल रहा हूँ, we must give give them water to drink, पहला हो जाएगा। अब दूसरा देख लीजिए, we must make them comfortable, हमें उन्हें सुविधाजनक बनाना चाहिए। नंबर तीन, we must be kind to them, we must kind to them. अब अब देख लीजिए, for example we must not beat them, हमें उन्हें नहीं मारना चाहिए, तो इसके अंदर हमारे को मस्ट नॉट का प्रयोग करना है। तो पहला देख लीजिए, we must not kill them for sport, हमें उन्हें मारना नहीं चाहिए। दूसरा देख लीजिए, we must not tease them. तीसरा देख लीजिए, we must not cruel to them, we must not cruel to them. तो ये अपना जो लेसन है ये कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास, अभिभावकों के पास शेयर करें ताकि वो भी लाभ उठा सकें। और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, कमेंट करें और सभी के पास शेयर करें। आपका वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।